अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। तो जैसा कि मैं कंटिन्यू कर रहा हूँ जो J K S S B V L W panchayat secretary में जो Reasoning पोर्शन है, तो उसमें जो कुछ टॉपिक्स बचते हैं वो मैं आपको इंशाल्लाह कवर करूँगा। तो फिर मैं देखता हूँ आगे का जो पोर्शन होता है इंग्लिश वगैरह, जीके वगैरह, तो उसका मैं देखता हूँ फिर। लेकिन अभी मैं Reasoning में जो कुछ मतलब मेन पोर्शन है, बाकी जो आपको देखिए जो नंबर सीरीज़ है, semantic, number analogy, water image, river water image, mirror image, बाकी है ना ये यूट्यूब पे बहुत सारे अवेलेबल है, आप मतलब कहीं पे भी देख सकते हो। वहाँ आप मतलब बहुत सारों ने अच्छे से एक्सप्लेन किया है। तो यहाँ पर मैं बस वही बताऊँगा जो थोड़ा मिनिमम मतलब अपलोड किया है, तो और मैं आपको अच्छे से इनको समझाऊँगा, ठीक है। बाकी जो टॉपिक्स बचते हैं वो आप कहीं पे भी देख सकते हो, उनमें कोई इशू नहीं है। देखिए यहाँ पर ये जो ट्रेंड्स दिया गया है ना आपके सिलेबस में, ट्रेंड्स जो आपका जो जनरल इंटेलिजेंस है Reasoning में, जो आपका जो, जो अगर आपने सिलेबस देखा होगा वहाँ पर आपको जो सेकंड पार्ट है उसमें पहला आता है सिंबॉलिक ऑपरेशन, फिर उसके बाद आता है ट्रेंड्स। तो ट्रेंड्स यही होता है मैट्रिक्स कोडिंग भी, इसका दूसरा नाम है मैट्रिक्स कोडिंग, जो मैंने ऊपर लिखा है इस यहाँ ट्रेंड्स एंड मैट्रिक्स। देखिए इसको मैट्रिक्स भी बोलते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आपको दो मतलब बॉक्स दिए जाएँगे, फर्स्ट एंड सेकंड बॉक्स। तो फिर उनमें कुछ नंबर्स दिए गए होंगे नंबर एनालॉग नंबर्स में, और उसमें कुछ फिर अल्फ़ाबेट्स दिए होंगे ऐसे ही मतलब रैंडमली कहीं पर भी कुछ भी लिखा होगा। तो फिर आपका क्वेश्चन इसमें दिखा मतलब कैसे आएगा, फिर आपको एक कोड निकालना है, आपको एक वर्ड दिया जाएगा, मतलब सपोज़ कोई भी वर्ड निकाला होगा इस बॉक्स में, तो आपको बताना होगा इस मतलब वर्ड का कोड क्या है इस बॉक्स के हिसाब से। देखिए आपको पहले क्या समझना है, देखिए पहले आपको क्या समझना है इसमें, जो मैंने ऑलरेडी भी एक वीडियो में बताया है, लेकिन ये थोड़ा इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसमें कन्फ्यूजन होता है, फिर गलत क्वेश्चंस होते हैं। देखिए इसमें आपको पहले पता होना चाहिए कि रो, रो किसको कहते हैं। देखिए रो आप ऐसे काउंट करते हैं। देखिए मैं आपको यहाँ पे बताऊंगा जो है ना, यहाँ टू, इसका रो ये है, ठीक है। इसमें मतलब इसमें जो इसमें ये नंबर आते हैं ये रो है। सपोज कि यहाँ पर सिक्स है ना, सिक्स, इसका रो ये है, ठीक है। तो ये रहा आपका रो का रो का कंसेप्ट है, रो को बोलते हैं जो हॉरिजॉन्टल में होते हैं। अभी आपको बताना है कि जो कॉलम्स है वो कैसे होते हैं। देखिए कॉलम्स मैं बताऊंगा, ये फर्स्ट कॉलम है, इसका ये जो नंबर है ये आएंगे। यहाँ पर सपोज एट है ये कॉलम, इसका ऐसे आएगा, ठीक है। आपको ऐसे काउंट करना, इसमें यही बेसिक कंसेप्ट है रोज एंड कॉलम्स, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है। देखिए अब आपने बॉक्स पढ़ लिया होगा, zero one two three four, zero one two three four four second में दिया गया, दिया गया है फाइव सिक्स सेवन एट और फाइव सिक्स सेवन एट नाइन में, यहाँ तक आपको नंबर दिए गए हैं। देखिए यहाँ पर फिर बताया गया है आपको वर्ड बताना है जज का, जे यू डी जी ई, इसका आपको कोड बताना है क्या आएगा। देखिए जो यहाँ पर पहले है ना, सपोज ज़ीरो है, यहाँ पर पहले दिखा है, जो ऑप्शन आपको पहले दिया गया है उसका पहले आता है ज़ीरो, ये आपको, इसको आपको मानना है रो, मतलब आपको रो में देखना है ज़ीरो और इसको बताना है कॉलम। वैसे ही यहाँ पर थ्री है, इसको आपको रो बताना है, इसको कॉलम। सपोज यहाँ पे थ्री है, इसको रो आपको समझना है, इसको कॉलम, इसको रो, इसको कॉलम। यहाँ पर भी सेम ऐसे ही, यहाँ पर थ्री है, इसको आपको रो में काउंट करना पड़ेगा, फोर को कॉलम्स में, ज़ीरो को इसमें रो कॉलम, जहाँ यहाँ पर मतलब एट है, इसको आपको रो में देखना है और सिक्स इसको आपको कॉलम में देखना है, यहाँ पर टू है, इसको आपको रो में देखना है, थ्री है, यहाँ पर इसको कॉलम में देखना है। जो मतलब हम जो ऑप्शन का जो पहला वर्ड है वो इसको आपको रो मानना है और जो सेकंड वर्ड है वो आपको कॉलम मानना है। इसी के हिसाब से आपको कोड डिकोड करना है, मतलब जज का कोड क्या आएगा, ठीक है। एक सेकंड, इसके हिसाब से यहाँ पर काउंट करते हैं, ठीक है। देखिए पहला जो है हमारे जो हमें दिया गया है वो है ज़ीरो एंड वन। देखिए हम यहाँ पर ज़ीरो एंड वन, देखिए हम ज़ीरो को यहाँ पर क्या दिया है, ज़ीरो हम इसको मानते हैं ज़ीरो, हम देखते हैं इसमें कहीं पे जी जे आता है, ठीक है। ज़ीरो एंड वन में देखिए ये है रहा आपका ज़ीरो और इसको आपको समझना है वन। अगर, अगर मतलब यहाँ पर आपका जे आता, सपोज यहाँ पर आपका जे आता तो हमारा कोड था जे का ज़ीरो वन, लेकिन यहाँ पर जे नहीं आया है, यहाँ पर यू आया है, इसका मतलब ज़ीरो वन हमारा गलत है, ठीक है। ये मतलब पहले हमें पता चला ये ऑप्शन एलिमिनेट है, ये ऑप्शन गलत है, फिर भी मैं आपको सम-, समझाने के लिए आगे वाले ऑप्शन भी बताऊंगा। देखिए यहाँ पर है रो आपको थ्री समझना है और इसको कॉलम समझना है, ठीक है। मतलब ये आपको ऐसे लेना है, इसको आपको ऐसे लेना है, थ्री ज़ीरो, ये रहा आपका रो, ये रहा आपका कॉलम, ठीक है। आपको इसमें आप किसका कोड देखना है, देखिए जे तो हो गया ख़त्म, वो तो नहीं मिला हमें। अब हमें देखना है यू, अब हमें देखना है यू, क्या मतलब थ्री ज़ीरो में यू आता है। देखिए थ्री मतलब हमें इसमें आना चाहिए यू, यू यहाँ पर है, मतलब यू का कोड ठीक था थ्री ज़ीरो, लेकिन पहले ही गलत हो गया, ये ऑप्शन ही गलत है, लेकिन फिर भी मैं आपको समझाऊंगा यहाँ पर। देखिए अब रहा हमारा फाइव सिक्स, हमें क्या करना है यहाँ पर, इसको मैं चेंज करता हूँ, एक सेकंड। देखिए फाइव एंड सिक्स, अगर इसमें आपको क्या मिलता कोड, अब किसका, किसकी बारी है डी की, अगर इसमें डी मिलता आपको फाइव एंड सिक्स में तो वो डी का कोड होता है, लेकिन यहाँ पर एम है, मतलब ये गलत है। ऐसे आपको काउंट करना है। देखिए अब हम सेकंड ऑप्शन पे चलते हैं, यहाँ पर हम अब यहाँ पर सेकंड ऑप्शन की तरफ चलते हैं। देखिए यहाँ पर आपको इसको थ्री को रो समझना है, फोर को कॉलम समझना है। अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, थ्री रहा हमारा रो और ये रहा हमारा कॉलम, मतलब ऐसे और ऐसे आपको देखना है। अगर हमें थ्री और फोर में आपको जे मिलता है ऐसे, तो ये हमारा कोड सही है बिल्कुल। यहाँ पर आप देख सकते हो यहाँ पर ये बिल्कुल इसका कोड है, क्योंकि थ्री और थ्री रो में और फोर्थ कॉलम में आपका जे का कोड मिलता है, और इसका मतलब ये थ्री फोर किसका कोड है, जे का। जे का कोड है हमारा थ्री फोर।
ये मैं आपको थोड़ा सा गलत हो गया, हाँ इसका कोड है थ्री फोर। अब हमें देखना है ज़ीरो एंड वन का, ये आपका रो रहेगा, ये आपका कॉलम रहेगा, मतलब ऐसे और ऐसे। क्या इसमें यू यू आता है, जे यू बिल्कुल आता है, इसका मतलब इसका कोड है यू, सही है, चलो ठीक है। अब हमें देखना है एट एंड सिक्स का, क्या इसमें कौन सा किसकी बारी है, अब डी की, क्या इसमें डी आता है? देखिए ये रहा हमारा एट रो और सिक्स रहा हमारा ये कॉलम, क्या इसमें डी आता है? बिल्कुल आता है, जे यू डी, तो ये भी हो गया हमारा ठीक। अब हमें देखना है टू एंड थ्री, ये हमें रो समझना है और इसको कॉलम समझना है। क्या देखिए two and three, two and three, क्या इसमें आता है जी हमारा? बिल्कुल आता है। देखिए टू एंड थ्री, जब हम रो ऐसे जाते हैं और कॉलम में ऐसे देखते हैं थ्री में, इसमें बिल्कुल आता है जी, मतलब इसका कोड है सही है। इसके बाद आता है सिक्स सिक्स, एक सेकंड देखिए इसके बाद आता है हमारा सिक्स सिक्स। देखिए अब किसकी बारी है, बाकी तो मैंने आपको यहाँ पर कवर किया, अब बारी किसकी है, सिक्स सिक्स की। आपको देखना है अब किस कौन सा बचा है, ई खाली बचा है, तो अब हमें देखना है क्या रो सिक्स और कॉलम सिक्स में ई आता है। देखिए ये रो था, ये कॉलम था, जो मैंने आपको पहले बोला, इसको आपको रो काउंट करना है पहले वाले को, इसको कॉलम। देखिए six and six, row column में बिल्कुल ई आता है, तो ये हमारा सही ऑप्शन है। तो यही बस आपको एक ही क्वेश्चन से मतलब आपको सभी क्वेश्चन अब हो जाएंगे। आपको मतलब बस यही समझना था कि देखिए इसमें बेसिक कंसेप्ट क्या है, इस वाले को आपको रो रो समझना है और इसको कॉलम समझना है, ऐसे ही इसको रो समझना है, इसको कॉलम समझना है, मतलब रो है एट, ये सिक्स है कॉलम। मैंने आपको ये भी समझाया है, मैंने आपको पहले ये भी समझाया है कि मतलब रो रो को आप कैसे मानोगे। देखिए अगर आपको मतलब थ्री जीरो दिया, अगर आपको थ्री थ्री दिया गया है, इसका मतलब आपको थ्री को ये रो मानना है पहले, दो जो दूसरा थ्री है इसको आपको कॉलम मानना है। पहले थ्री आपका रो रहेगा, ये कॉलम रहेगा। अब अब आपको मैं अगर ऐसे बताऊंगा कि थ्री थ्री का कोड क्या होता है, क्या आता है, देखिए ऐसे ही थ्री और थ्री, अगर मैं आपको अगर क्वेश्चन दिया गया होता कि खाली आपको जेड का कोड बताना है, सपोज वो इसका कोड रहा था थ्री थ्री, तो ऐसे ही आपको काउंट करना है। यही था आपका ट्रेंड्स और Matrix reasoning, बहुत ईजी टॉपिक है, बस आपको इस वीडियो को समझना है तो आपको फिर आप कहीं पे भी कोई भी क्वेश्चन उठाओ, कहीं मतलब जो प्रैक्टिस सेट मिलेंगे आपको, आप देखना आपको हर कोई क्वेश्चन आएगा। ये बहुत ईजी टॉपिक है। चलो चलिए, thank you, अल्लाह हाफिज़।